नुश्कार मेरे प्यारे दोस्तों दॉक्टर पंकर नागर की तरफ से जोतिश फटा फट दोस्तों जैसे के आप जानते हैं आज अपड़ी 2021 के दिन गुरु अपनी नीच राशी मकर को छोड़के शनी की कुम राशी में ब्रह्मन शुरू कर देगा आज तक बहुत सारे शोग के अंदर मैंने मिथुन, तुला और कुम राशी के लिए कुछ साउधानियां बरतने के लिए बात के थी क्योंकि ये तीनों राशीयां राहु, शनी और गुरु की वज़र से काफी कुछ भुगत रही है यानि कि तन मंदन से कुछ न कुछ उनके साथ प्राब्लेम चल रही है लेकिन तीन राशी वाले दोस्तों यानि कि मिथुन, तुला, कुम वायुतत्व की इन तीन राशी वाले मेरे प्यारे दर्शक मिथुन दोस्तों आपके लिए एक शूप समाचार है पाच अप्रिल से आने वाला कुम राशी के अंदर ब्रह्मन करने वाला कुम राशी के अंदर जो गुरु है वो आप लोगों को शनी की पनोती में कुछ राहत, रिलिफ देगा ये बात पकी है क्योंकि ये तिन राशी वालों के साथ गुरु का ब्रह्मन नवव पंचम जिसको पाराश्यर, मंत्रेश्वर, नारद, कश्यप, ब्रुगु, महमुनियों ने अत्ती शूब माना है तो मिथुन, तुला, कुम राशी आपके लिए अच्छे समाचार है संतान और इंतहान बहुत अच्छे रहेंगे, शेर बजार से लाब रहेंगे अगर आप कमा रहे हैं तो शादी व्याद के मामलों में भी आपकी प्रगती उन्नतियों प्राउग्रेस होगी वीजा, पासपोर्ट, लंबी वायू यात्राय या दरियाई यात्राय आपके लिए काफी कुछ हद तक अच्छे समाचार लेके आएंगे आपका मानसिक तनाव काफी कम होगा तो अंदुरस्ती आपकी ठीके रहेगी दोस्तो 32 पटापट में आपके लिए तीन दाशी वाले यानि कि मित्थून, तुला और कुम मेरी बहुत सारी शूप कामना है, धेद, सारे आशिरवाद, नमस्कार, आदा बर्ज, सस्री अकाल, जैशिर अम्बे